मसकार आप सभी का स्वागत है आप देख रहे हैं निज़ 24 और मैं हूँ आपके साथ अंचली आनन्द बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बरी खबर के साथ सीट शेरिंग पर सहमती से पहले इंटिया के घटक दलूक में बैठको का दौर शिरू हो गया बिहार में नितेश कुमार की पार्टी जेडियू अपने संगचन को मजबूत करने की तियारी में जुट कई और इसको लेकर जेडियू आज एक बड़ी बैठक करने जारी है दो दिनों तक चलने बाली बैठक में परखंड से लेकर राजिस्तर तक के बड़े नेता शामिल होंगे ये सारी तियारी लोग सभाचुनाओ को लेकर है सीम नितेश कुमार खुद बैठक में शामिल होकर लोग सभाचुनाओ की तियारियों की समिक्षा करेंगे वहीं J.U की बैठक से पहले बिहार के डिप्टिसीयम और RGD ने इता तेजस्पी आदपने भी पार्टी ने इताओं के साथ बैठक की ये बैठक उप्रुखी मंदरी तेजस्पी आदप की सरकारी आवास से पर हुई तमाम जानकारी के साथ हमारी समवादाता पतना से कुमार सौरब लाइफ जूचुक है। कुमार सौरब बैचकों का दौर जारी है बिहार में देखिए। और ये भी तैह है कि इंडिया गठबंदन की बात की जाए सौरब तो इसमें बिहार की बड़ी भूमिका रही है। क्य ये जो बैठक हो रहा है कहा तो ये जा रहा है कि संगठ्छन को मजबूत करने की कबायत की जारी है। क्या इस बैठक के जरिए सीट शेरिंग को लेकर फॉर्मूला भी तैह हो सकता है। पिहार के जो एमेले हैं, एमपी हैं और जो एक्सेमेले हैं उन सभी को बुलाया गया है। इसके अलाबा जो जिला ध्यच हैं आरजेडी के उनको भी तेजस्वी यादम ने तलब किया है। और आज सभी लोगों के साथ बैठक होगी। और ये जाने की कोशिस होगी कि हमार जो सीटे हैं वो कौन सी मजबूत हैं, कौन सी कमजोर हैं और वहाँ पर भावी उमिदवार कौन हो सकते हैं जो जिनकी दावेदारी जादा से जादा मजबूत हो। दूसरी अगर दो पहर दो बजे के बाद जदियू कारियाले में मुखमंत्री नितीश कुमारे एक बैठक करने वाले हैं, जिसमें तमाम जो जिला अध्यच हैं, बिधान सभा के जो परभारी हैं सभी को बुलाया गया है और मुखमंत्री के साथ साथ इसमें राश्टी अध्यच ललन सिंग भी रहेंगे और ये जानने की कोशिस करेंगे कि लोगों का रुजहान क्या है, लोग क्य सोच रहें, क्योंकि नितीश कुमार की अगर सरकार के बारे में अगर आप देखेंगे तो 17-18 सालों से नितीश कुमार मुखमंत्री हैं, उनकी सरकार चर रही है, तो लोगों का फीडबेक क्या है, सरकारी जो योजना है, उसका लाब लोगों तक पहुँच रहा, नहीं पह कितेंगे, यहीं सारे मुद्दो को लेकर जो लोग आ रहे हैं, यानि जो जिला परवारी आ रहे हैं, जो परमंडल परवारी आ रहे हैं, जो विधान सभा के परवारी आ रहे हैं, उन लोगों से एक फीडबेक लेने की कोशिस की जाएगी, और उसके बाद सीट सेरिंग को लेकर जो आगे की रन्नीती है वो भी बनानी की कोशिस की जाएगी जी बिल्कुल सौरब आगे की रन्नीती तै की जाएगी और बड़ी बात ये है कि संगठ्षन को कैसे मजबूत किया जा इसे लेकर भी कबायत के जारे फिलाल हमारी सरजुनिक लिए आपका शुक्रिया